अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ पिज़्ज़ा की रेसिपी और ये हम पतीले में बनाएंगे बिना ओवन के, ठीक है। और इसके अंदर बहुत सी टिप्स एंड ट्रिक्स भी आपके साथ शेयर करूँगी, तो वीडियो को आपने पूरा देखना है। हर स्टेज पे कोई ना कोई टिप है, ठीक है। ये मैं आपको पहले फ़ाइनल लुक दिखा रही हूँ कि पतीले में ही बना रहे हैं, ठीक है। तो आपके साथ जो भी टिप्स शेयर करूँगी ना, आप उस लिहाज से बनाएं तो आपका भी पिज़्ज़ा बिल्कुल वैसे ही बनेगा, ठीक है। हाफ़ कप मैंने ले लिया है नीम गर्म पानी का, ठीक है। उसके अंदर मैंने हाफ़ टेबल स्पून जो है ना वो यूज़ की है चीनी और हाफ़ टी स्पून ही मैंने यूज़ की है यीस्ट, ठीक है। आपने क्या करना है कि यीस्ट को जब मिक्स करना है ना तो आपने देख लेना है कि पानी ज़्यादा गर्म ना हो और ज़्यादा ही ठंडा ना हो, ठीक है। नॉर्मल यानी कि नीम गर्म पानी हो, ठीक है। उंगली आपकी डिप हो सके वैसा हो, ठीक है। उसके बाद पाँच से दस मिनट के लिए आपने इसको कवर करके छोड़ देना है, ठीक है। इसकी झाग बनेगी तो ये ठीक है, ठीक है। वहाँ पर मैंने ले लिया एक प्याली या डेढ़ प्याली आप समझ लें, मैंने बोनलेस चिकन ले लिया, ठीक है। इतने इतने साइज़ की आपने क्यूब्स में कट कर लेना उसको। टू टेबल स्पून मैंने ऑयल लिया, ठीक है। टू टेबल स्पून से ज़्यादा नहीं लेना क्योंकि हमने इसकी ग्रेवी नहीं बनानी, हमने सिर्फ इसको पकाने के लिए यूज़ करें, ठीक है। टू टेबल स्पून ऑयल में मैंने ये जो बोनलेस चिकन है ना, पहले इसको फ्राई करना है। कब तक फ्राई करना है? जब तक कि इसका जो कलर है ना वो चेंज ना हो जाए, ठीक है, वाइटिश ना हो जाए, ठीक है, तब तक मैं इसको फ्राई करूँगी। अच्छा, मैं आपको बता रही थी कि यीस्ट अगर आप बहुत गर्म पानी में डालेंगे तब भी वर्क नहीं करेगी और ठंडे पानी में डालेंगे तब भी वर्क नहीं करेगी। अच्छा, यहाँ पर जो है ना इसका कलर चेंज हो गया, तो अब मैं क्या करूँगी कि लहसुन पाउडर हाफ़ टी स्पून और अदरक पाउडर हाफ़ टी स्पून इसमें ऐड करूँगी और ऐड करने के बाद डेढ़ से दो मिनट इसको दोबारा फ्राई करूँगी ताकि जो लहसुन अदरक का कच्चापन है वो भी निकल जाए, ठीक है। आपने यही स्टेप्स फॉलो करने, ठीक है। बहुत इजी है और बहुत जल्दी बन जाएगा। इस कंडीशन पे जो चिकन है ना उसने अपना पानी भी छोड़ दिया और वो फ्राई भी हो गया, ठीक है। यहाँ पर मैंने क्या किया है, वन एंड हाफ़ टी स्पून जो है वो मैंने यूज़ किया है टिक्का मसाला। आप किसी भी ब्रांड का यूज़ कर सकते हैं और अगर नहीं है तो नमक, मिर्च, हल्दी, सूखा धनिया और ज़ीरा पाउडर डालकर आप इसको अच्छे से बना सकते हैं, ठीक है। वही टेस्ट आएगा, लेकिन अगर आप यूज़ कर लें तो, क्योंकि आगे भी बहुत मेहनत वाला काम है, तो कोशिश किया करें जहाँ टाइम बच रहा हो वहाँ पे बचा लिया करें, ठीक है। तो वो मैंने वन एंड हाफ़ टी स्पून डाल के इसको थोड़ा सा फ्राई करूँगी ताकि मसाले का जो कच्चापन है वो निकल जाए। उसके बाद मैंने क्या किया है कि इस स्टेज पे जब चिकन ने पानी भी थोड़ा सा छोड़ा तो मैंने हाफ़ कप पानी या उससे थोड़ा सा कम आपने इसके अंदर डाल के इसको ढक्कन ढक के आठ से दस मिनट के लिए मीडियम टू लो फ्लेम पे आपने इसको पकाना है ताकि जो बोटी है ना वो अच्छे से गल जाए, ठीक है।
आपने जो भी है ना फुल्ली कुक्ड इसके अंदर यूज़ करना है, ठीक है। यहाँ पर मैंने इसको पकने के लिए छोड़ दिया आठ से दस मिनट के लिए। एक दफ़ा मैंने इसको देख लिया कि घी ऊपर आ रहा है और यहाँ पर पक रहा है और पानी अभी है, तो मैंने इसके अंदर क्या किया कि पिंच ऑफ कलर डाल दिया, यानी कि येलो कलर, ज़रदा रंग मैंने इसके अंदर डाल दिया। जो आप देखते हैं ना डोमिनोज़ वगैरह का पिज़्ज़ा, उसके अंदर जो बोटी का कलर होता है ना वो इस वजह से होता है कि कलर डाला होता है, ठीक है। आप चाहें तो रेड भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर मैंने येलो कलर यूज़ किया। उसके बाद दोबारा मैंने इसको पकने के लिए रख दिया, ठीक है। अब अब तक पकाना है जब तक कि इसका जो पानी है ना वो ड्राई ना हो जाए, क्योंकि आपको तो पता चल जाएगा कि पानी ड्राई हो गया। और यहाँ पर ही इसी कंडीशन पे आपने इसकी थोड़ी बहुत, बिल्कुल भुनाई नहीं करते ना ना बस हल्की सी भुनाई कर लेनी कि जो पानी है ना वो खुश्क हो जाए, ठीक है। यहाँ पर मैं आपको दिखा रही हूँ कि बोटी का कलर कितना अच्छा आया, ठीक है। यहाँ पर हमारा जो चिकन है ना वो फुल डन हो गया, ठीक है। इसको हमने साइड में कर देना। अब यहाँ पर मैंने लिया हाफ़ के जी मैदा, ठीक है। इसको अच्छे से छान लिया और उसके अंदर मैं आपको दिखा रही हूँ कि ये देखें यीस्ट के ऊपर अगर झाग आएगी ना तो आपको पता चल जाएगा कि ये ठीक है। अगर नहीं आई होगी तो सारी चीज़ें डाल के ज़ाया ना करिएगा, इसको दोबारा बना लीजिएगा यीस्ट को, ठीक है। यहाँ पर थ्री टेबल स्पून मैंने यूज़ की है दही, ठीक है। आपने यही चीज़ें यूज़ करनी है तो ही आपका पिज़्ज़ा वैसा बनेगा, ठीक है। दही थ्री टेबल स्पून मैंने यूज़ की है। उसके बाद मैंने क्या किया कि मैंने इसके अंदर लिया है एक अंडा, ठीक है। अंडे को आपने रूम टेम्परेचर पर ही यूज़ करना है, ठीक है। ठंडा अंडा नहीं इसके अंदर डालना बिल्कुल भी। उसके बाद मैंने मिल्क पाउडर लिया है थ्री टेबल स्पून, ठीक है। थ्री टेबल स्पून मिल्क पाउडर मैंने एवरीडे का यूज़ किया, आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। अंडा आप हमेशा प्लेट में निकालने के बाद ऐड किया करें। उसके बाद मैंने सारी चीज़ों को यहाँ पर मिक्स कर दिया। अच्छा, वो क्लिप मैं लेना भूल गई कि मैंने इसके अंदर हाफ़ टी स्पून जो है ना वो नमक का भी ऐड किया था, ठीक है। आपने नमक ऐड करना नहीं भूलना, क्योंकि जो दूध हमने यूज़ किया ना वो भी मीठा होगा, तो इसलिए आपने क्या करना है कि हाफ़ टी स्पून नमक का ऐड करने के बाद इसको पहले अच्छे से मिक्स करना है, ठीक है। किसी भी चीज़ के ना लम्स नहीं बनने चाहिए डो में, ठीक है। अच्छे से मिक्स करने के बाद जब आपने इसको गूंदना है ना, वो भी आपने नीम गर्म पानी से गूंदना है, बहुत गर्म पानी से भी नहीं गूंदना और ठंडे पानी से भी नहीं गूंदना, ठीक है। तो ही आपकी यीस्ट जो है वो वर्क करेगी, डो जो है वो राइस करेगी। अगर आप ठंडा पानी यूज़ करेंगे या बहुत गर्म पानी यूज़ करेंगे तो नहीं करेगी, ठीक है। इस कंडीशन पे मैंने इसको गूंद लिया। उसके बाद मैंने क्या किया कि मैंने तकरीबन तकरीबन टू टेबल स्पून ऑयल लिया, ठीक है। उसको मैंने इसके अंदर डाल के दोबारा से गूंदा है, ठीक है। आपने यही स्टेप फॉलो करना है, ठीक है। पहले कर देंगे ना तो वो डो चिपकती रहेगी और अच्छे से आटा नहीं गूंदेगा आपका, ठीक है। आपने क्या करना है, टू टेबल स्पून ऑयल जब आप अच्छे से इसको गूंद लेंगे उसके बाद ऐड करने के बाद आपने दोबारा गूंदना है कोई एक से डेढ़ मिनट, ठीक है। डो पे जितना टाइम आप लगाएंगे ना आपकी उतना अच्छा पिज़्ज़ा बनेगा। ये नहीं कि आप पूरी रात ही लगा दें, बस इतना कि अच्छे से गूंजे। अब मैंने दोबारा ऑयल लगाया हैंड्स पे और उसके बाद मैंने क्या किया है कि डो पे भी अच्छी तरह से लगा दिया और जो बाउल है ना उसकी साइडों में भी और नीचे भी लगा दी, ताकि जो डो है ना वो राइस करे तो वो चिपके नहीं बाउल के साथ, ठीक है।
यहाँ पर ना मैंने इसको कवर करके रख दिया, ठीक है। अगर आपके पास पिज़्ज़ा सॉस नहीं है तो आप केचप ले लें टू टेबल स्पून, उसके अंदर पिसा हुआ ज़ीरा और पिसा हुआ हरा धनिया का पाउडर, उसके बाद चिली फ्लेक्स थोड़े से आप यूज़ कर लें, हाफ़ टी स्पून से भी कम, और थोड़ा सा नमक आप ऐड करें और ये आपकी घर में पिज़्ज़ा सॉस बन जाएगी। बाज़ार से मत लिया करें, घर में बहुत अच्छी बन जाती है। अगर आप बाज़ार से भी लेते हैं उसके अंदर भी आपको ये चीज़ें ऐड करनी पड़ेंगी, क्योंकि ना उसके अंदर नमक और मिर्च बहुत कम होता है। तो कोशिश किया करें ऐसी चीज़ें घर में ही बना लिया करें, ठीक है। इसके अंदर मैंने आपसे पिज़्ज़ा सॉस की भी रेसिपी शेयर कर दी, ठीक है। ये देखें बिल्कुल बाज़ार जैसी बनी, बल्कि उससे अच्छी ही बनी है, उससे बुरी नहीं बनी, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने क्या किया, एक बड़ा पतीला लेके उसके अंदर स्ट्रेनर रख के उसको कवर करके चूल्हे पर रख दिया, ठीक है। आपने जब तक दूसरा काम करना है इसको गर्म होने के लिए, जिसको कहते हैं ना प्री हीट ओवन करना है, वो करना है, ठीक है। यहाँ पे मैं आपको दिखा रही हूँ कि डो भी अच्छे से राइस हो गई हुई है, ठीक है। ये देखें जब आप इसके अंदर फिंगर लगाएंगे ना तो ये ऊपर से बबल्स टाइप का बन जाएगा। इस कंडीशन पे आपने इसकी हवा निकालनी है, यानी कि जैसे गुब्बारे में से निकालते हैं ना, इसको दोबारा से गूंदना है दो मिनट, ताकि जो इसके अंदर हवा है ना यीस्ट की वजह से वो निकल जाए, ठीक है। यहाँ पर जो है ये देखें अब इसके अंदर फिंगर नहीं जा रही, यानी कि जा तो रही है लेकिन अंदर तक वो बबल्स नहीं बना रही, ठीक है। यहाँ पर मैंने डो ले ली, ठीक है। डो को आपने कितना बनाना है, कितने साइज़ का पिज़्ज़ा बनाना है, ये आप पे डिपेंड करता है, क्योंकि खाना आपने है। थोड़ा सा मैदा स्प्रिंकल किया, उसके बाद मैं एक लार्ज साइज़ का पिज़्ज़ा बना रही हूँ जिसकी रेसिपी आपके साथ शेयर कर रही हूँ, और एक छोटा सा पिज़्ज़ा घर के लिए वैसे ही बनाऊँगी, ठीक है। यहाँ पर जो है ना मैंने इसकी बड़ा सा पेड़ा बना लिया, ठीक है। अगर आप लोग कहेंगे तो मैं आपको इसकी जो डो है ना इसका बनाना वो भी सिखाऊंगी कि आप इसको कैसे फ्रीज़ करके रख सकते हैं, ठीक है। पिज़्ज़ा ब्रेड बना के कैसे फ्रीज़ कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने लार्ज साइज़ का जो है ना डो वो ले लिया, उसका मैंने पेड़ा बना के उसको हाथों से ना पहले मैंने मतलब हाथों से बेलना है, अभी फ़िलहाल मैंने बेलना नहीं यूज़ करना, उसको हाथों से मैंने बड़ा बड़ा कर लेना रोटी को, ठीक है। जब आपको लगे कि ये थोड़ा बहुत बड़ा हो गया, उसके बाद आप बेलने की हेल्प से इसको थोड़ा सा, इतना नहीं कि आपने बिल्कुल ही पतला कर देना रोटी को, जैसे नान होता है ना मोटा, वैसे ही आपने रखना है, रोटी की तरह बारीक नहीं करना, ठीक है। अब आपने क्या करना है कि जिसमें भी आपने पिज़्ज़ा बनाना है, यहाँ पे मैंने पिज़्ज़ा ट्रे ली है, आपको परात भी मिल है तो आप परात यूज़ कर लें, ठीक है। पिज़्ज़ा ट्रे में मैंने क्या किया कि रोटी को ना हाथ की मदद से फैला रही हूँ पिज़्ज़ा ट्रे के हिसाब से कि जितनी है। उसके बाद ना आपने इसके जो एंड्स है ना वो मोटे रखने हैं, तो उसके लिए आपने ना ये टेक्निक यूज़ करनी है कि आपने ना फिंगर्स की हेल्प से ना इसको ऐसे प्रेस करते जाएंगे ना तो उसका क्या होगा कि वो साइडों से मोटा हो जाएगा। ये देखें ये इसकी फ़ाइनल लुक है, ठीक है। अब मैंने लिया फोर्क, फोर्क से मैंने इसके अंदर प्रिक्स कर दिए ताकि जो हवा ना इसके अंदर भरे और ये फुली बेक्ड हो, ठीक है। बेशक हम पतीले में कर रहे हैं लेकिन कर तो बेकिंग ही रहे हैं ना, फीलिंग तो वही आ रही है। अच्छा, यहाँ पर मैंने अच्छे से इसके अंदर कर दिया। उसके बाद मैंने इसके ऊपर पिज़्ज़ा सॉस लगा दी जो अभी हमने आपके सामने बनाई है, ठीक है।
पिज़्ज़ा सॉस लगाने अच्छे से लगानी है, ठीक है आपने, क्योंकि वरना आपको ना फीका फीका सा लगेगा। और बार बार आपको बता रही हूँ कि पिज़्ज़ा सॉस जो है ना वो घर में बनाइएगा। ये मोज़रेला चीज़ है जिसको मैंने ग्रेट कर लिया, ठीक है। अगर आप कहेंगे तो मैं इसकी भी रेसिपी आपके साथ शेयर करूँगी। तो आपने मोज़रेला चीज़ मैंने यूज़ किया, ठीक है। उसके बाद जो हमने चिकन रेडी करके रखा था वो ठंडा हो चुका था अब तक, तो वो मैंने इसके ऊपर अच्छे से रख दिया, ठीक है। जो आप बाज़ार से लेते हैं ना पिज़्ज़ा, उसके अंदर इतनी बोटियाँ नहीं होती, वो किस्मत वाले को एक पीस में दो तीन मिल जाए तो वो किस्मत वाला होता है, ठीक है। <laughs> जैसे मीठा खरबूजा जिसका निकला है वो किस्मत वाला है, और पिज़्ज़े में ज़्यादा बोटियाँ जिसको मिल जाए वो किस्मत वाला है। तो लेकिन अगर आप घर में बनाएंगे तो ज़्यादा को ज़्यादा ही बोटियाँ मिलेंगी, ठीक है। यहाँ पर मैंने चिकन जो है वो उसके ऊपर रख दिया, ठीक है। उसके बाद मैंने ये शिमला मिर्च ली है, उसको जूलियन कटिंग कर ली है। उसके बाद जो है ना वो मैंने इसके ऊपर सेट कर दिया, ठीक है। आप चाहें तो टमाटर, आगे मैंने टमाटर रखे हैं, टमाटर की जगह आप रेड कलर की कैप्सिकम भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन हर चीज़ की ज़्यादती अच्छी नहीं लगती, तो कोशिश किया करें हर चीज़ डिफरेंट डिफरेंट ही यूज़ करें। प्याज ले लिया, वो मैंने मोटे मोटे स्लाइस कट किए थे, वो मैंने इसके ऊपर ऐड कर दिए, ठीक है। अब आपने क्या करना है कि दोबारा इसके ऊपर मोज़रेला चीज़ ऐड करनी है, आप चाहें तो चेडर चीज़ भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आपने क्या करना है कि ऑलिव्स आपको आराम से मिल जाएंगे किसी भी डिपार्टमेंटल स्टोर से, ठीक है। वो आपने आ, कट करके वो आपने उसके ऊपर ऐड कर देना है जितने आपको पसंद है, ठीक है। अगर नहीं पसंद तो ना डालें, आपकी अपनी मर्ज़ी है, ठीक है। खाना आपने, वही बात मेरी कि खाना आपने आपकी अपनी मर्ज़ी है, ठीक है। यहाँ पर सारा कुछ ऐड करने के बाद आपने क्या करना है कि इसके एंड्स पे आपने ऑयल लगा देना है, ठीक है। बिल्कुल एंड्स पे लगाना है आपने ऑयल, जिस तरह मैं आपको दिखा रही हूँ। आप चाहें तो ब्रश की मदद से भी लगा सकते हैं, लेकिन ये जो स्पैचुला है ना ये ऑल इन वन है, ठीक है, मेरे लिए, मैं तो इसी से काम कर लेती हूँ, ठीक है। ये मैंने इसके एंड्स पे जो है ना ऑयल लगा दी, क्योंकि हमने इसके अंदर अंडा भी डाला है तो वो इसका कलर बहुत अच्छा आएगा, ठीक है। ऑयल लगाने के बाद मैंने हाफ़ से भी हाफ़ टी स्पून जो है ना वो मैंने ओरिगेनो लिया, वो उसके ऊपर स्प्रिंकल कर दिया, ठीक है। पिज़्ज़ा का जो टेस्ट आता है वो सिर्फ ओरिगेनो की वजह से आता है और मोज़रेला चीज़ या चेडर चीज़ की वजह से आता है, ठीक है। बाकी सब चीज़ें आप नॉर्मल रूटीन में खा रहे होते हैं, ठीक है, लेकिन वो टेस्ट नहीं आता। ओरिगेनो आपने डालना भूलना नहीं है बिल्कुल भी, ठीक है। एंड पे मैंने रेड चिली फ्लेक्स इसके ऊपर थोड़े से स्प्रिंकल कर दिए हैं। अब ये वो जो पतीला जो हमने पहले गर्म होने रखा था उसके अंदर हमने पिज़्ज़ा रख देना, ठीक है। और उसको कवर करके हमने तकरीबन तकरीबन आधे घंटे के लिए छोड़ देना है, ठीक है। मीडी मीडियम टू लो फ्लेम तो ना हो, बल्कि मीडियम फ्लेम पे, ठीक है। आपने इसको आधे घंटे के लिए छोड़ देना है मीडियम फ्लेम पे, ठीक है। आधे घंटे के बाद आपने इसको बड़े एहतियात से उठाना है। आप चाहें तो दो चार चम्मच इस्तेमाल कर लें एक साइड से पकड़ने के लिए, यानी कि एक साइड से पकड़ें दूसरे साइड से पकड़ें, नहीं तो ग्लव्स यूज़ करें। ये जी इसकी फ़ाइनल लुक आपके साथ शेयर कर रही हूँ, ठीक है। घर में ज़रूर बनाइएगा और दुआओं में याद रखिएगा और काइंडली काइंडली चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। ये देखें इसकी फ़ाइनल लुक मैं आपको दिखा रही हूँ कि ब्रेड जो है वो अच्छे से बेक्ड हो गई है, ठीक है।
ये देखें कितनी माशाल्लाह सॉफ्ट बनी है और ये इसकी फ़ाइनल लुक है, ठीक है। दोनों तरफ से आपको दिखा रही हूँ, कहीं से भी कच्चा नहीं है और जो एंड्स हैं उसके ऊपर भी बहुत अच्छा कलर कलर आया है, ठीक है। ये आप घर में ज़रूर ट्राई करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और वीडियो को पूरा देखा करें। बहुत सी टिप्स एंड ट्रिक्स हर वीडियो के अंदर होती हैं, ठीक है। अल्लाह हाफिज़, दुआ में याद रखिएगा।